आज की यह कहानी आप लोगों के लिए बहुत ही मोटिवेशनल होने वाली है यह कहानी है गाय और शेर की जो आपको प्रेणा परदान करेगी तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडिय के नीचे रामगड नाम का एक गाउं था गाउं के सारे जानवर हरी घास खाने के लिए सुबह उसी पहाडी के उपर बसे जंगल में जाते और शाम होते होते घर वापस आ जाते थे हर दिन की तरहें लक्षमी नाम की एक गाय अन्य गायों के साथ उसी पहाडी के जंगल मे गास खाने के लिए गई वह हरी गास खाने में इतनी ज़्यादा प्रसंद थी कि वह कब एक शेर की गुफा के पास पहुँच गई उसे पता भी नहीं चला शेर अपनी गुफा में सो रहा था और वह पिछले दो दिनों से बूखा भी था जैसे ही लक्ष्मी शेर की गुफा के पास पहुँची गाय की खुश्बू से शेर की मींद खुल गई वह शेर धीरे धीरे गुफा से बाहर आया और गुफा के बाहर गाय देखकर खुश हो गया शेर ने मन ही मन सोचा कि आज उसकी दो दिनों की भूख मिट जाएगी वह इस तंदुरुस्त गाय का ताजा मास खाएगा और यह सोचकर उसने एक तेज दहार लगाई लक्ष्मी शेर की दहार सुनकर डर जाती है जब वह अपने आसपास देखती है तो वहाँ दूर दूर तक उसको कोई भी दूसरी गाय नहीं दिखती जब वह हिम्मत करके पीछे मुड़ी तो उसे सामने शेर खड़ा धुआ दिखाई दिया उस शेर ने लक्ष्मी को देखकर फिर से दहार लगाई और लक्ष्मी से कहा मुझे दो दिनों से कोई शेकार नहीं मिल रहा था मैं भूखा था शायद इसलिए भगवान ने मेरा पेट भरने के लिए तुझे मेरे यहाँ पर भेजा है आज मैं तुझे खाकर अपनी भूख मिठा लूँगा शेर की बात सुनकर लक्ष्मी डर जाती है वह रोते हुए शेर से कहती है मुझे जाने दो, मुझे मत खाओ मेरा एक छोटा सा बच्चा है जो अभी सिर्फ मेरा ही दूद पीता है और उसे घास खाना अभी तक नहीं आया है लक्ष्मी की बात सुनकर शेर हसते हुए कहता है तो क्या मैं अपने हाथ में आय हुए शिकार को ऐसे ही जाने दूँ मैं तो आज तुझे खा कर अपनी दो दिनों की भूख मिटाऊंगा शेर के ऐसा कहने पर लक्ष्मी उसके सामने रोने लगी और विंती करते हुए कहती है कि आज मुझे जाने दो मैं आज अपने बच्छे को आखरी बार दूद पिला दूँगी और उसे बहुत सारा प्यार करके कल सुभा होते ही तुम्हारे पास आ जाऊंगी फिर तुम मुझे खा लेना और अपना भूखा पेट भर लेना शेर लक्ष्मी की यह बात मान जाता है और धमकी देते हुए कहता है कि अगर तू कल नहीं आई तो मैं तेरे गाउं आऊंगा फिर तुझे और तेरे बेटे दोनों को खा जाऊंगा लक्ष्मी शेर की यह बात सुनकर खुश हो जाती है और शेर को अपना वच्चन देकर गाउं वापस चली आती है वहां से वह सीदे अपने बच्चडे के पास जाती है उसे दूद पिलाती है और बहुत सारा प्यार करती है फिर बच्चडे को शेर के पास कुई सारी घटना बताती है और कहती है कि उसे अब अपना खयाल खुद ही रखना होगा वह कल सुभा होते ही अपना वचन पूरा करने के लिए शेर के पास चली जाएगी अपनी मा की बाते सुनकर बचला रोने लगता है दूसरे दिन सुभा होते ही लक्षमी जंगल की तरफ निकल जाती है और शेर की गुफा के सामने पहुँचकर शेर से कहती है अपने वचन के अनुसार मैं तुम्हारे पास आ गई हूँ अब तुम मुझे खा सकते हो गाय की आवाद सुनकर शेर अपनी गुफा से बाहर निकल कर आता है और भगवान के अउतार में प्रकट होते हैं वह लक्षमी से कहता है मैं तो बस तुम्हारी परिक्षा ले रहा था तुम अपने वचन की पक्की हो मैं इस से बहुत प्रसन हुआ तुम अब अपने घर और पच्छडे के पास वापस जा सकती हो इसके बाद वे उस गाय को गो माता होने का वरदान भी देते हैं और उसी दिन के बाद से सभी गायों को गो माता कहना शुरू कर देते हैं इस कहानी से हमेश तीख मिलती है कि हमें जान की बाजी लगाते हुए भी अपने दिये हुए वचन को पूरा करना चाहिए यही हमारे द्रडविक्तित्व को दर्शा आता है ऐसी ही कहानियों के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहे